अब जब इनकी सरकार आई, वो बेचारा sachin pilot रो रो के मर गया। कहता है Vasundhara Raje को गिरफ्तार करो। Gehlot कहता है मैं नहीं करता, मेरी बहन लगती है।
राजस्थान के Sri Ganganagar में रैली के दौरान arvind kejriwal ने सीएम Ashok Gehlot से लेकर Vasundhara Raje तक सब पर निशाना साधा, लेकिन पायलट का नाम आते आते केजरीवाल के सुर बदल गए। और यही वजह है कि arvind kejriwal के इस बयान के बाद चुनाव से पहले राजस्थान के सियासी गलियारों की हवा गर्म हो गई है। केजरीवाल के इस बयान के मायने क्या हैं और केजरीवाल पायलट को लेकर थोड़ा सॉफ्ट क्यों है, ये सब हम आपको बताएंगे, लेकिन इससे पहले जरा केजरीवाल का ये पूरा बयान सुन लीजिए, जिससे इस बयान के पीछे छिपे संकेत का आप मर्म समझ सकें।
जब Vasundhara Raje की सरकार थी, यही ashok gehlot आरोप लगाते थे कि Vasundhara Raje पैसे खा गई, Vasundhara Raje ने भ्रष्टाचार कर दिया। कहते थे कि नहीं कहते थे? अब जब इनकी सरकार आई, वो बेचारा sachin pilot रो रो के मर गया। कहता है Vasundhara Raje को गिरफ्तार करो। Gehlot कहता है मैं नहीं करता, मेरी बहन लगती है। अब तुम्हारी बहन हो गई। पहले तुम चिल्लाते थे कि Vasundhara Raje पैसे खा गई, अब जब सरकार में आए तो तुम्हारी बहन हो गई। तो ये तो बहन भाई का रिश्ता हो गया जी दोनों का।
delhi cm arvind kejriwal ने रविवार को राजस्थान के Sri Ganganagar में पब्लिक रैली की। इस दौरान उन्होंने बीजेपी और congress दोनों पर जमकर निशाना साधा। भ्रष्टाचार के आरोप पर ashok gehlot और Vasundhara Raje को घेरते हुए केजरीवाल ने कहा, सीएम ashok gehlot कहते हैं कि मैं कार्रवाई नहीं करूंगा क्योंकि Vasundhara Raje मेरी बहन लगती हैं। हालांकि इस दौरान केजरीवाल ने पायलट का जिक्र तो किया, लेकिन उनको लेकर निशाना साधने की जगह थोड़ा सॉफ्ट नजर आए। दरअसल sachin pilot के जरिए arvind kejriwal ये परसेप्शन क्रिएट करना चाहते हैं कि ना ही बीजेपी सरकार और ना ही congress सरकार राजस्थान के लिए अच्छी है। यानी arvind kejriwal परसेप्शन बनाने के लिए पायलट के नाम का इस्तेमाल कर रहे हैं। इसके साथ ही बीते दिनों जब sachin pilot ने अपनी ही सरकार के खिलाफ अनशन कर मोर्चा खोला था, उस दौरान ये चर्चा तेज थी कि aam aadmi party sachin pilot से संपर्क में है और चुनाव से पहले पायलट aam aadmi party का हाथ थाम सकते हैं। हालांकि बाद में पार्टी ने इस मुद्दे को ज्यादा जोर नहीं देते हुए आने वाले हालात को देख फैसला लेने का निर्णय लिया। ऐसे में राजस्थान चुनाव से पहले arvind kejriwal दोनों बड़ी पार्टियां बीजेपी और congress को तो टारगेट कर रहे हैं, लेकिन सीधे तौर पर sachin pilot को लेकर कोई आरोप नहीं लगा रहे। ये जानते हुए कि पायलट भी उसी congress पार्टी के नेता हैं जिस पर केजरीवाल भ्रष्टाचार के आरोप लगा रहे हैं। अब केजरीवाल के इसी बयान की वजह से राजस्थान के सियासी गलियारों में अटकलों का बाजार गर्म हो गया है।